दस साल की सजा हुई है आपको हाँ हुआ है जब काले हैं कि सरकार जद पिल्टू था इज़ाज है यह देखा इस गलांस था आई वी टीवी देखता है इंडिया नवचकार मेरे नाम बीना है और आप आई वी टीवी देख रहे हैं बाहुबली पूर्व विधायक अनन सिंग को लेकर आज कोट में सुनवाई हुई और इस दौरान एक बार फिर आनन सिंग को 10 साल की सजा सुनाई गई है बता दे कि उनके उपर सरकारी आवास में अवेर हत्या रखने का मामला था और इसको लेकर आज कोट ने पैसला सुनाया है इस दौरान उनको एक बार फिर 10 साल की सजा सुनाई गई है अगे क्या आपील करेंगे इस मामले में क्या लगता है कि जान बूचकर फटाएगे आपको अनन सिंग के सरकारी आवास से इंसान डाइफल, मैगजिन और बुलेट प्रूफ जैकेट बरामत होने के मामले में उन्हें 10 साल की सिजा सुनाई है इससे पहले कोट ने उनके लदमास्तित आवास से एके 47 और हैन ब्रेनेट मिलने के मामले में 10 साल की सजा सुनाई थी कोट द्वारा 10 साल की सजा सुनाई जाने के बार बिहार विदान सभा से उनकी विधाय की भी रद कर दी गई की बतारे के बिहार के मोकामा से 5 बार विधायक रहे मोख्य विपक्षी राष्ट्रे जनता दल के पूर्व विधायक अनन सिंग को आज विशेस अदालत ने 10 वर्ज की सजा सुनाई है MP MLA नियाले के विशेस नियाईदेस त्रिलो की दूबे ने गुरुवार को एक मामले में उन्हें 10 साल की सजा सुनाई है आरोप है कि वर्ज 2015 में सिंग के पटना आवाज से मैगजिन और बुलेट प्रूप जेकेट आदी की बरादमगी हुई थी इस मामले में नियाले ने उन्हें पिछले सब्ता ही दोसी करार दिया था और सजा की तिती आज मुकरर की गई है इसके तहट उन्हें 10 साल के सजा सुनाई गई है लेकि यह है कि यह मामला वर्ज 2015 का है ऐसे में सुनिये कि अनन सिंग के जो वकील थे उनका क्या कहना है लोग अपील में जाएंगे अपील में तो कौफी मिलेगी उसकी कौफी मिलने के बाद हम लोग अपील में जाएंगे बतारे कि विशेस न्याले में आज उनकी सुनवाई थी और इस दोरान उनको 10 साल की सजा सुनाई गई है इससे पहले भी उन पर 1147 का मामला था जिसमें उनको 10 साल की सजा सुनाई गए थी और उनकी विधायकी के पदपोर रद कर दिया गया था आप देख रहे थे आईवी टीवी तमाम ऐसे अपडेट्स के लिए आईवी टीवी के साथ बने रहे हैं धन्यवाद